सन एज वेल बिंग ट्रेनीग प्रोग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें आने वले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइक ओन प्रेस करें और वीडियो को लाइक करें आधुनिक जीवन शैली के दुश्परी नामों से होने वाली कई बिमारियों में आजकल शुगर या डाइबेटीज बहुती आम बात हो गई है डाइबेटीज एक आजीवन रहने वाली बिमारी है यह एक मेटाबॉलिक डिसॉर्डर है जिसमें मरीज के शरीर के रक्त में गलूकोज का स्तर बहुत अधिक होता है जब व्यक्ति के शरीर में परियाप्त मात्रा में इंसुलिन नहीं बन पाता है और शरीर की कोशिकाएं इंसुलिन के प्रति ठीक से प्रतिक्रिया नहीं कर पाती है आम तोर पर डाइबेटीज तीन प्रकार के होते हैं टाइप एक डाइबेटीज, टाइप दो डाइबेटीज और जेस्टेशनल डाइबेटीज जो की प्रेगनेंसी के दोरान होने वाली हाई बलड शुगर की समस्या है जब शरीर सही तरीके से रक्त में मौजुद ग्लूकोज या शुगर का उप्योग नहीं कर पाता तब व्यक्ति को डाइबेटीज की समस्या हो जाती हैं डाइबेटीज या शुगर को कम करने और नियंत्रित रखने के लिए सबसे उपयूप्त फूड सप्लिमेंट है सनेज क कमपनी की डाइबो सुधा जो टाबलेट और लिक्विड दो रूपों में उपलब्ध है आम तोर पर डाइबेटीज के मुख्य कारण ये हो सकते हैं इंशिलिन की कमी अनुवंशिक्ता होना बढ़ती उम्र हाई कोलेस्टरॉल लेवल एक्जरसाइज ना करने की आदत हर्म यहां उपर के सभी लक्षणों पर इतना असरदार है सनेच डाइबो सुधा लिक्विड इसमें है सुनफी इंशिलन की सव्वेदन शीलता में भी सुधार करने में उप्यूक्त है त्रीफला एंटिबायोटिक गुनों के कारण यहां इंसुलिन की मात्रा बढ़ने में सहक है हरीद्रा रक्त को शुद्ध करके त्वचा रोगों में लाबदायक होती है आमल की प्राकृतिक रूप से कॉलस्टेराल को घटाता है अम्रुता प्राकृतिक तोर पे इंसुलिन का उत्पादन करने के कारण यह टाइब दो डाइबेटीज को कंट्रोल करने में कुण माना जाता है गुडमार यह खून में शुगर का स्तर कम करता है इसके कारण आतों में शुगर का आउशोशन कम होता है दार्वी मदुमेह से होने वाली जल्लिताओं को होने से रोपती है यह त्वचा तथा नेत्र विकारों में भी गुणकारी है जामुन इसके वी होते हुए भी यह पौश्टिक आउशदी है जो लीवर का डिटॉक्सिफिकेशन करने में मदद करती है अर्जुन रुदय को बल देता है मेद यानि चर्बी का नाश करता है पुनर्नवा इससे ग्लुकोज का स्तर नियंत्रित होता है विजैसार यह कॉलस्टेराल को निय सबी लक्षनों को दूर करती है अब जानते हैं डाइबो सुधा टैबलेट के घटक पाउडर में उप्यूक्त असरदार आयरुवेदिक के आउशिदियों के अलावा चंद्रप्रभा वटी है जो 37 आयरुवेदिक जड़ी बूटियों और भस्मों को मिलकर बनाई जाती है मधुमेह के लक्षनों को नियंत्रित करने में इसका उप्योग होता है देवदार सरदी, वात और कफ दोशों का शमन करती है इनके अलावा त्रिफला, निमबत्वक, कुटकी, अमृता, गुडमार, दार्वी, जामुन, आमलकी, आधी आयरुवेदिक घटकों का समाविश होता है डाइबोसुदा लिकविड हो या टाबलेट ये दोनों एक जैसा ही परिणाम रखते है डाइबेटीज या शुगर को कम करने और नियंत्रित रखने के लिए अवश्य इस्तमाल कीजिए सनेजatal डाइबोसुदा टाबलेट और लिकविड डाइबोसुदा के सेवन क विधी अर्थात डोसेज, डाइबोसुधा लिक्विड 10-30 मिली पानी के साथ चिकित्सक की सला अनुसार ले सकते हैं, डाइबोसुधा टैबलेट एक से दो गोली दिन में चिकित्सक की सला अनुसार गुनगुने पानी के साथ ले जा सकती है